दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। और आज जो क्वेश्चन होगा उसमें हम लोग बात करेंगे, ये सतीश चंद्र ने हमें ईमेल किया है क्वेश्चन और काफी अच्छा क्वेश्चन है। केसलेट DI को इन्होंने बनाकर भेजा है रेशियो और परसेंटेज के ऊपर, ठीक है। तो ये प्रीलिम्स ओरिएंटेड है। तो सबसे पहले केसलेट DI दो लाइन की है, इसको समझ लेते हैं एक बार। इसमें जो केसलेट DI था इसमें क्या था, सिटीज दिए हैं एक्स और वाई और इनके ऊपर कुछ ऑपरेशन आपको करने हैं। इसमें लिखा है city X has a population of, एक सर्टेन वैल्यू वहां पर दी थी, मैंने ये वैल्यू मान ली है सोलह सौ, ओके। तो मैंने ये मान लिया कि सिटी एक्स जो है इसमें पॉपुलेशन कितनी है, ये है सोलह सौ। एग्जाम में क्या है, यहाँ पर एक सर्टेन वैल्यू कोई दी गई थी, ओके, और अभी आप एज्यूम कर सकते हो कोई भी वैल्यू को। तो इसमें लिखा है मेल और फीमेल का जो रेशियो है वो है तीन अनुपात पांच। तो यहाँ पर जो मेल और फीमेल की बात की जा रही है वो किस रेशियो में है, ये है थ्री is to five में, ओके। अब आप ये देख लो, मेल और फीमेल का रेशियो तीन अनुपात पांच है। टोटल रेशियो को ऐड करोगे कितना आ जाएगा, आठ रेशियो। आठ रेशियो की वैल्यू कितनी है, सोलह सौ, ठीक है। एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ आ गई। अब यहां पर मेल देखोगे तो दो सौ इंटू तीन, मेल कितने हो गए छह सौ, और फीमेल कितने हो गए, ये हो गए एक हजार, ओके। जिसका रेशियो ज्यादा होता है हमेशा वो वैल्यू भी बड़ी होती है। अगर मैं कहूँ कि थ्री टू फाइव है तो इसमें बड़ी वैल्यू कौन सी, ऑब्वियसली जिसका रेशियो ज्यादा है, क्योंकि क्या है अगर आप इसमें किसी कांस्टेंट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दोगे, जैसे मैंने हजार से कर दिया तो देखो ये तीन हजार हो जाएगी और ये कितनी होगी, पांच हजार होगी, ठीक है। तो ये एक जनरल बात है छोटी सी। आगे क्या लिखा हुआ है, आगे लिखा है अनदर सिटी बाई, एक सिटी और है, वो है क्या है, सिटी बाई, ठीक है। इसमें क्या कहा गया है, Y has a population which is fifty percent more than that of city X. City X की जो पॉपुलेशन है इसमें एक सौ जो फिफ्टी परसेंट मोर देन है, मतलब क्या है कि सिटी एक्स का क्या है, आप एक सौ पचास परसेंटेज निकाल दो, ठीक है। तो एक सौ पचास परसेंट निकालने के लिए डायरेक्टली वन पॉइंट फाइव से आप मल्टीप्लाई कर दोगे तब भी वो वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो ये है सोलह सौ और सोलह सौ में वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो एक जीरो तो आपका वैसे ही खत्म हो गया, जीरो यहाँ पर है, पंद्रह इंटू छह कितना हुआ नब्बे, और पंद्रह इंटू एक पंद्रह और नौ चौबीस। तो जो चौबीस सौ वैल्यू आ गई ये किसकी हो जाएगी, सिटी बाई की पॉपुलेशन यहाँ पर हो गई, ओके। अब इसमें भी मेल और फीमेल की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, कुछ आपको दिया है या नहीं दिया है। आगे क्या लिखा है कि and it has four twenty males more than that in city X, मतलब कि जो सिटी बाई में नंबर ऑफ मेल होंगे, तो ये जो सिटी एक्स था इसमें जो नंबर ऑफ मेल थे छह सौ, ओके, इसमें चार सौ बीस और ऐड कर दोगे उतने मेल जो है सिटी बाई में निकल कर आएंगे। तो यही कहा है ना, it has four twenty males more than city X, ठीक है। जो भी सिटी एक्स में कितने मेल है छह सौ है, इसमें क्या करा फोर टू जीरो इतना ऐड कर दोगे तो इतने मेल यहां पर हो गए, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन जीरो टू जीरो। अब देखो चौबीस सौ में से एक हजार बीस जो है ये मेल हो गए कहां पर, इस सिटी बाई में, तो रिमेनिंग जो बचेंगे वो क्या हो जाएंगे, फीमेल हो जाएंगे। तो देखो चौबीस सौ में से एक हजार बीस को अगर आप लेस कर दोगे तो कितना बचेगा, तेरह सौ अस्सी।
ठीक है, तेरह सौ अस्सी फीमेल हो गए और मेल कितने हो गए यहाँ पर? ये हो गए एक हज़ार बीस। ये बात हो रही सिटी बाई की। तो सिटी बाई का टोटल पता चल गया और मेल पता चल गया, फीमेल पता चल गया और सिटी एक्स का टोटल आपको दिया था, मेल फीमेल का रेशियो दिया था, इससे आपने ये चीज निकाल दी। ओके, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर वन की ओर। तो हमें यही डेटा की जरूरत पड़नी है, इसको हमने एक टेबल में लिख लिखा है। सिटी एक्स, इसमें मेल है 600, फीमेल 1000, तो ये टोटल कितना हो गया 1600। और बाई में क्या है 1020 मेल और फीमेल 1380, तो ये कितना है 2400। ठीक है, पहला क्वेश्चन पूछ रहा है how many females are there in city Y. City Y में कितने फीमेल हैं, तो ये हो गया 1380। ठीक है, ये क्वेश्चन डायरेक्टली वैल्यू के ऊपर आधारित है, जो आपने क्वेश्चन डेटा निकाला है उस पर ये बन जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, इसमें क्या लिखा है, question number two, what is the ratio of total males in city X to total females in city Y. ठीक है, अब देखो टोटल मेल जो है वो सिटी एक्स में कितने हैं, ये कितने हैं 600, और total females in city Y ये कितने हैं 1380। तो 600 1380 के साथ रेशियो निकालोगे, जीरो ऐसे ही खत्म हो जाएगा, 60 बचा। तो इसको देखो किससे 10 से 6 से काटते हैं, तो 6 से 10 बार गया और 6 से 2 बार और 6 से 3 बार, दस इस टू तेईस। ठीक है, दस तेईस का रेशियो यहाँ पर बनेगा। ओके, बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री की। इसमें लिखा है females in city X are what percent of males in city Y. तो ये भी इजी है, फीमेल सिटी एक्स में कितने हैं, ये है एक हजार, ठीक है, ये आपका बनेगा। और कंपेयर किससे करना है, परसेंटेज ऑफ किसके कंपेयर निकालना है, मेल्स इन सिटी वाई। तो सिटी वाई में जो मेल है वो कितने हैं, ये है वन जीरो टू जीरो, ठीक है, इंटू हंड्रेड कर दो, तो इससे आपका परसेंटेज निकल कर आ जाएगा। कमेंट करके बताओ मुझे आपका परसेंटेज कितना आ रहा है। ठीक है, ऑप्शन कुछ इस तरह से दे सकते हैं, 92%, 98%, ठीक है, 103% या फिर आपको दे दिया 90%, ठीक है, या फिर एक ऑप्शन दे दिया नन। तो बताओ इसमें से मुझे कौन सा वाला ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। ओके, एक और क्वेश्चन नंबर फोर है, इसको थोड़ा ध्यान से देखना। देखो क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया है, इसमें लिखा है अगर पॉपुलेशन ऑफ सिटी बाई जो है उसको इंक्रीज कर दिया जाए 30% इन 2014, ठीक है, आप ये देखो सिटी बाई ये है और इसकी टोटल कितनी है, ये है 2400। ओके, यहां पर ये कह रहा है कि अगर हम पॉपुलेशन जो है सिटी बाई की इसको हम इंक्रीज कर दें 30% से, तो मतलब क्या है 130% जो है निकाल लो आप। ओके, तो जो 2400 दिया है इसका 130% कैसे निकालोगे, डायरेक्टली 1.3 से मल्टीप्लाई कर दो, तो एक जीरो तो दशमलव से हट गया, ये हुआ तेरह इंटू चार बावन हुआ, ठीक है, तेरह इंटू दो छब्बीस और पांच इकतीस, तो ये कितनी हो गई three one two zero. Okay, अब इसमें कहा गया है कि आपने सिटी बाई की पॉपुलेशन निकाल दी, 30% इंक्रीज है प्रीवियस ईयर में, ठीक है, ये जो डेटा आपको दिया है 2013 का दिया है, 14 में बात की जा रही है तो इसमें बढ़ाकर बात की गई है कि इस पर जो है हमने 30% इंक्रीज लगाया तो 3120 हो गया ये। ओके, फिर कहा गया है and the ratio of male female remain the same as for the city X in 2013। तो देखो सिटी एक्स के लिए 2013 में जो रेशियो था वो मेल फीमेल का कितना था, ये था थ्री इज टू फाइव वाला। ओके, यही रेशियो आपका 2014 में जो आप डेटा निकाल लो उसमें भी आपका रेशियो जो है रिमेन सेम, आरएस की बात की गई, रिमेन सेम रहेगा। ओके, फिर आपसे पूछ रहा है then what was the total number of females in city Y 2014। ठीक है, तो देखो मेल और फीमेल की अगर बात की जाए तो ये फीमेल वाला पाँच रेशियो निकालना है। तो देखो इन दोनों को जोड़ोगे कितना आया, आठ रेशियो, इसकी वैल्यू कितनी हो गई इकतीस सौ बीस, एक रेशियो निकालोगे देख लो आठ इंटू तीन चौबीस और आठ नहीं बहत्तर, तीन सौ नब्बे हो गया। पाँच रेशियो की हमें वैल्यू निकालनी है, फीमेल क्या है पाँच रेशियो में है ये, तो पाँच इंटू थ्री नाइन्टी, देखो चालीस चार सौ इंटू पाँच करो दो हज़ार होते हैं, तो ये पचास और कम कर दो यहाँ पर। ओके, तो ये कितना आ जाएगा उन्नीस सौ पचास। डायरेक्टली यहाँ पर हम लोग ओरल इसको कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, एक और क्वेश्चन नंबर फाइव है, देखो इसमें क्या कहा गया है, what is the ratio of females in city Y to that total population in city X. देखो जो यहाँ पर फीमेल्स हैं सिटी वाई में, सिटी वाई में फीमेल्स कितनी है तेरह सौ अस्सी। ओके, ये कह रहा है तेरह सौ अस्सी, और रेशियो किसके साथ निकालना है, total population of city X. City X की अगर टोटल पॉपुलेशन होगी मेल प्लस फीमेल के साथ कितनी हो गई, ये हो गई सोलह सौ। तो ये सोलह सौ के साथ इसका रेशियो निकाल दो, तो जीरो से जीरो उठ गया। अब किससे कटेगा, आप नेक्स्ट नंबर यहाँ पर देखो, ये कट रहा है आपका दो से, अगर मैं इसको काटता हूँ दो से छः बार बारह, ये सिक्स नाइन टाइम्स गया, ये गया अस्सी बार। ठीक है, आगे देखो कोई और कटेगा किसी से तो यही रेशियो आपका बन जाएगा अगर नहीं कटने वाला है। ओके, तो ये आपको पूछ रहा है जो रेशियो वो आपका ये निकल कर आ जाएगा। ओके, एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ सकता है कि जो 2013 में सिटी वाई है उसमें मेल और फीमेल का रेशियो बताओ। तो यार ये क्या है, इन दोनों की जो रेशियो निकाल दो। ठीक है, ये क्या डेटा हमने कैलकुलेट खुद से किया था ना, one zero two zero two one three eight zero. तो कमेंट करके मुझे बताओ कि क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपका मेल और फीमेल का रेशियो क्या निकल कर आ रहा है। ओके, अब आ जाओ कुछ नंबर सीरीज की प्रॉब्लम्स यहाँ पर सॉल्व करते हैं। ये भी क्लरिकल लेवल की है और जो आजकल मतलब कुछ छोटे क्वेश्चंस भी एग्जाम में आ जाते हैं तो उनके लिए भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है। जैसे लिखा है four ninety five, four eighty five, four sixty five, four two five, three four five. Directly क्या करना है, डिफरेंस लेना है। देखो ये पचानवे है, ये पचासी है, तो दस आया डिफरेंस। ये एट्टी फाइव है, सिक्सटी फाइव है, तो कितना आया, ट्वेंटी आया। तो दस बीस आगे का देख लो, तीस है या फिर इसका डबल चालीस हो रहा है, तो ये पैंसठ, ये है पच्चीस, तो यहाँ पर चालीस हो रहा है। दस का डबल बीस, बीस का डबल चालीस, चालीस का डबल कितना हो गया, अस्सी आएगा क्या डिफरेंस दोनों के बीच में? तीन सौ पैंतालीस में अस्सी ऐड करोगे चार सौ पच्चीस आ जाएगा, बिल्कुल ठीक है। तो आगे क्या करना है, ये आपका आ जाएगा वन सिक्सटी। ओके, और 345 में से 160 को लेस कर दोगे कितना आ जाएगा? 185। ऑप्शन क्या है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी वाला मैच। ओके, अब ये देखो क्वेश्चन नंबर टू, इसको जरा सेल्फ बनाओ और मुझे बताओ कि इसका आंसर क्या आ रहा है। बहुत ही इजी Level है क्वेश्चंस का यहाँ पर। और ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसमें देखो क्या चल रहा है, thirty two, thirty six, fifty two, eighty eight, one fifty two और एक्स की वैल्यू आपको निकालनी है। देखो ये है बत्तीस और ये छत्तीस, तो आप कहोगे यहाँ पर चार जो है डिफरेंस आ रहा है। आगे अगर इनके बीच में देखता हूँ छत्तीस और बावन, तो ये होगा आपका सोलह, ठीक है, छत्तीस और छः बयालीस और दस बावन, ठीक है, तो ये आ गया सोलह। आगे देखो बावन और अट्ठासी, इनके बीच में कितना डिफरेंस है, ये आएगा छत्तीस का, ठीक है। तो देखो ये क्या है, ये दो स्क्वायर हुआ, ये चार स्क्वायर, ये छह स्क्वायर, तो दो चार छः, डिफरेंस आएगा आठ स्क्वायर मतलब चौसठ, और यहाँ पर कितना आएगा टेन स्क्वायर मतलब कितना आएगा हंड्रेड का। तो हो क्या रहा है, बत्तीस में चार जोड़ा तभी तो छत्तीस आया, छत्तीस में सोलह जोड़ा बावन आया, तो ऑब्वियसली एक सौ बावन में हंड्रेड ऐड करोगे, one fifty two plus hundred, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू फिफ्टी टू, ठीक है, दो सौ बावन। तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा, नन ऑफ these वाला सही आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर को एक बार देखते हैं। देखो फोर में क्या है, एक बार ट्राई करो, इसको बनाओ। सत्रह लिखा है, फिर लिखा है टू एट नाइन, तो इसको मैं लिख देता हूँ seventeen, two eight nine, four two five और फोर नाइन थ्री और फाइव टू सेवन और यहाँ पर एक्स। तो देखो एक तो बहुत छोटी वैल्यू है, बाकी वैल्यूज बढ़ रही हैं लगातार, ठीक है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी बड़ी वैल्यू आई, फिर थोड़ी सी बड़ी, फिर हल्का हल्का बढ़ना इंक्रीज हुआ। तो आप ये देखो इनके बीच में एक बार अगर डिफरेंस ले लोगे, हो सकता है आपको कुछ क्लू मिल जाए। डिफरेंस कितना आएगा, दो सौ बहत्तर का। इसके बीच में डिफरेंस ले लो, चार सौ पच्चीस माइनस टू एट्टी नाइन, तो ये आएगा वन थर्टी सिक्स। अब यार दो सौ बहत्तर और एक सौ छत्तीस, ये तो पता है ना आपको, दो सौ बहत्तर का हाफ हो रहा है यहाँ पर, तो आप क्या एक सौ छत्तीस का हाफ तो यहाँ पर नहीं आ रहा है, हाफ कितना आएगा सिक्सटी एट। देखो इसमें कहीं हाफ तो नहीं आ रहा है, चार सौ तिरानवे में से चार सौ पच्चीस को लेस कर दिया, सिक्सटी एट आएगा, ऑब्वियसली आ रहा है। तेरह में से पाँच गए आठ और अड़तालीस में से बयालीस गए छः। आगे कितना हाफ आएगा सिक्सटी एट का, ये हुआ थर्टी फोर, तो डिफरेंस भी थर्टी फोर आ रहा है। आगे कितना है इसका हाफ सेवनटीन, ठीक है। तो आगे क्या करना है, पाँच सौ सत्ताईस में सत्रह को जोड़ दो, कितना आएगा पाँच सौ चौवालीस, सत्ताईस और सात चौंतीस और दस चौवालीस, पाँच सौ चौवालीस। देखो ऑप्शन क्या दिया है, पाँच सौ चौवालीस दिया, ये आपका आंसर हो गया। अब ये कैसे देखा कि डिफरेंस इसमें ऐड हो रहा है, देखो सत्रह में दो सौ बहत्तर ऐड हुआ तभी तो ये आया, टू एट्टी नाइन में वन थर्टी सिक्स ऐड हुआ तब ये वैल्यू आई, फोर टू फाइव में सिक्सटी एट हुआ तभी तो ये वैल्यू आई। तो इस व्याप पर ऐसे हम इसको सोल्यूशन निकाल सकते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव को एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ पर इसमें लिखा है thirteen, twenty seven, fifty five, ninety seven और वन फिफ्टी थ्री। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा फेमस है, कई बार एग्जाम में ये आता है। थोड़ा सा देखो आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। डिफरेंस निकालते ही ये क्वेश्चन जो है बन जाता है। इसमें क्या है, मल्टीपल्स इंक्रीज होते हैं। अब जैसे देखो ये कितना है, तेरह और सत्ताईस के बीच में डिफरेंस आएगा चौदह, इसके बीच में डिफरेंस कितना आएगा? ये आपका डिफरेंस आएगा अट्ठाईस, ठीक है? इसके बीच में डिफरेंस कितना आएगा? ये आपका आ रहा है बयालीस। तो देखो चौदह इंटू दो, अट्ठाईस, चौदह इंटू तीन, बयालीस। तो अब क्या होगा? इंटू फोर होगा। इनके बीच में डिफरेंस कितना आएगा? छप्पन आ गया। अब यहाँ पर x लिखा हुआ है तो आगे क्या है? इंटू फाइव होगा। तो ये चौदह इंटू पाँच कितना हुआ? सत्तर। अब आप ये देखो तेरह में चौदह जोड़ा तभी तो सत्ताईस हुआ। मतलब सत्तानवे में छप्पन जोड़ा तभी तो एक सौ तिरपन हुआ। तो आगे क्या करना है? One fifty three plus seventy, ठीक है? ये जोड़ोगे कितना आ जाएगा? ये हो जाएगा आपका one fifty three plus seventy, ये आपका हो गया पचास और सत्तर, दो सौ तेईस, ठीक है? यहाँ पर देख लो ऑप्शन कोई मैच कर रहा है, ये वाला ऑप्शन आपका मिल रहा है, दो सौ तेईस आपका सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा, ओके? तो क्वेश्चन का Level कुछ इस तरीके से एग्जाम में चल जाता है, तो आप लोग थोड़ा ध्यान रखना। और दोस्तों रेगुलर वीडियोस आनी स्टार्ट हो जाएंगी। और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, जो आईबीपीएस पीओ प्रीलिम्स की तैयारी है वो हम लोग अपकमिंग डेज में स्टार्ट कर देंगे प्री Level का, और साथ में जो आरआरबी के ऑफिस असिस्टेंट और जो पीओ Level का मेंस है उसके लिए हम लोग मैथ के सेट जो है लेकर आएंगे। तो हमारे साथ बने रहें और इस चैनल पर वीडियोस देखते रहें और इसको शेयर करते रहें, अपने दोस्तों को बताते रहें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। कुछ प्लेलिस्ट जो है यहाँ पर हैं, आप इनको देख लो, और पजल्स भी अपलोड हो रही हैं उनको भी देख लो यार, क्योंकि हम लोग मेंस Level के क्वेश्चन सब अपलोड करने स्टार्ट कर दिए हैं और आप लोगों की रिक्वेस्ट है वही हम लोग यहाँ पर फॉलो करते हैं। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। आप लोग यही करें कि इस वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें। Thank you, have a good day.